Hey friends, welcome to Origins e-Shala. और आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं हमारा जो T flip flop है उसका कंटिन्यूएशन वाला पार्ट। तो हमने कंटिन्यूएशन में क्या देखने वाले हैं, characteristic table, characteristic equation, excitation table and state diagram. तो हमने जो T flip flop है उसका ट्रूथ टेबल देखा है, उसका जो construction using NOR latch, NAND latch दोनों ही देख लिए हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं विजिट किया है please do visit that video, क्योंकि अगर आपको ट्रूथ टेबल नहीं आता तो आगे का टॉपिक वैसे भी आपको क्लियर नहीं होगा। तो आज हम चालू करने वाले हैं characteristic Table से। तो सबसे पहले यहाँ पे एक बहुत इंटरेस्टिंग बात यह है कि अगर आपने नोटिस किया होगा जो characteristic Table है that is the formation of Q N T and Q N plus one, यानी present state, input and next state. तो अगर आपने ट्रूथ टेबल देखा होगा ना तो आपको एक चीज याद आ रही होगी कि वहां पे भी तो हमने प्रेजेंट state, इनपुट और नेक्स्ट state देखा था। तो एग्जैक्टली वहां पे जो ट्रूथ टेबल था यहाँ पे characteristic Table वही आ जाता है, डिट्टो, यानी बिल्कुल फर्क नहीं होता। तो अगर आप T flip flop पढ़ रहे हैं, आपको अगर ट्रूथ टेबल अच्छे से आता है, आपको characteristic Table याद नहीं करना पड़ेगा because exactly same होता है। Similarly for D flip flop, अगर आपने डी फ्लिप फ्लॉप वाला भी मेरा वीडियो देखा होगा वहां पे भी वही चीज होती है कि अगर आप डी फ्लिप फ्लॉप बनाते हैं ना तो डी फ्लिप फ्लॉप में भी वैसे ही होता है कि अगर आप उसका टेबल ध्यान से देखेंगे तो characteristic Table, truth table और जो हमारा Excitation Table होता है, बहुत बोलते हैं ना फेमिलियरिटी होती है। तो ये दो जो फ्लिप फ्लॉप है उसमें एक एडवांटेज होता है, आपको ज़्यादा रटना नहीं पड़ता, सिर्फ आपको थोड़ा बहुत याद है and you can just go with it. तो यहाँ पे फिर भी मैं आपको एक थोड़ा सा बेसिक डिस्क्रिप्शन दे देती हूँ। तो यहाँ पे हम characteristic Table से चालू करते हैं। तो देख लीजिए present state, T input and next state. तो यहाँ पे हमारा जो टी है तो टॉगल state है, तो यानी ये जब वन होगा तो हमारा आउटपुट टॉगल होगा, और अगर इनपुट जीरो है तो जो है वैसे कि वैसे हमारा state कॉपी हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले जीरो है, यानी मैं बोल रही हूँ कि चलिए अभी मेरा state जीरो है और मैंने इनपुट जी रखा है, जीरो ही रखा है। तो जैसे मैं बोल रही हूँ कि जीरो है टॉगल, यानी आउटपुट भी क्या होगा वैसे के वैसे कॉपी हो जाएगा, तो जीरो का जीरो ही रहेगा। जब टी वन होता है तभी हमारी टॉगलिंग होती है, अदरवाइज टॉगलिंग नहीं होती, वो होल्ड state में होता है। तो चलिए नेक्स्ट state, अब मैं बोल रही हूँ कि चलिए अभी भी प्रेजेंट state जीरो है और मैंने टॉगल के लिए ओके पिन को एक्टिवेट किया, तो क्या होगा, state टॉगल होगा, यानी जो जीरो था अब वो क्या कन्वर्ट हो जाएगा वन में। तो ये देखिए हमारी टॉगलिंग हुई है। अब इसी चीज को वन के लिए भी स्टडी कर सकते हैं। तो मैं बोल रही हूँ चलिए वन है और मैंने जीरो इनपुट दिया, तो टॉगल अगर जीरो है तो ऑब्वियसली वन का क्या हो जाएगा, वन कॉपी हो जाएगा।
अब अगर वन है और मैंने टॉगल वन किया है तो वन का जो आउटपुट है चेंज हो जाएगा ज़ीरो में। तो ये हो गया हमारा characteristic table of T flip flop. तो आपको आई होप बहुत इजी है, आपको समझ आ गया होगा कि यहाँ पे जब भी वन होता है तो ही ये state टॉगल होना चाहिए, अदरवाइज वैसे के वैसे कॉपी कर लीजिए। देखिए वन का वन है और जीरो का जीरो है अगर टी जीरो है तो। अब ये जो हमारा characteristic Table है इसका equation निकाल लेते हैं हम लोग। तो equation के लिए ऑब्वियसली हमारे चार इनपुट है, चार इनपुट कॉम्बिनेशन है और चार अलग अलग आउटपुट है, तो चार डब्बे वाला के मैप ले लिया मैंने। इनपुट ले लेते हैं क्यू एन और टी, और हमारा जो state है जीरो वन वाला पुट कर देते हैं। तो चलिए सबसे पहले जीरो जीरो state के लिए आ जाएगा आउटपुट जीरो, जीरो वन के लिए वन, वन जीरो के लिए वन और वन वन के लिए जीरो। तो ये हमारा इजी सा के मैप था, चार वाला ब्लॉक वाला, तो फटाफट बन गया। अब चलिए इसका equation निकालते हैं। तो सबसे पहले हमारे को वन मार्क करने होते हैं, तो ऑब्वियसली एक ये वन है और एक ये वन है। अगर आप equation देखेंगे तो जो क्यू एन प्लस वन है इसकी equation क्या आएगी, एक तो ये आएगी और एक ये आएगी। तो चलिए ऊपर वाले से चालू करते हैं। अगर मैं बोलूँ ये वन है तो इसकी equation देखिए क्यू एन जीरो तो क्यू एन कॉम्प्लीमेंट और टी वन है तो टी। उसी के साथ क्यू एन जो नेक्स्ट ब्लॉक है हमारा, यहाँ पे देखिए वन है तो क्यू एन और टी जीरो है तो टी कॉम्प्लीमेंट। तो ये आ गई हमारी characteristic equation. तो ये हो गया हमारा characteristic Table और characteristic equation. बहुत आसान है, आई होप आपको फटाफट से समझ आ गया होगा। अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो T flip flop से हमें पढ़ना होता है that is excitation table and state diagram. तो चलिए Excitation Table देखते हैं हम लोग। तो सबसे पहले अगर आपको Excitation Table चाहिए तो आपको characteristic Table आना चाहिए, जो हम भी हमने जस्ट देखा था, तो ये ले लिया मैंने। Excitation Table करना क्या है, अगर आपको मैं बताऊंगी ना आप लोग को बहुत फनी लगेगा, सिर्फ कॉपी करना है। कैसे, जीरो जीरो था ना, तो ये एक बोलते हैं ना पूरी लाइन को बस फ्लिप कर दिया है। Q N Q N plus one कर दीजिए और इसको इधर ले लीजिए, दैट्स इट, आपका आ जाएगा। ये बस लाइन इस साइड शिफ्ट करनी है। तो देखिए अभी फटाफट से जीरो जीरो था तो जीरो, देखिए जीरो जीरो था तो जीरो, जीरो वन था तो क्या आउटपुट आएगा वन। तो देखिए ये लाइन एग्जैक्टली वहां पे कॉपी हो रही है। वन वन तो ये लास्ट में रखेंगे हम state, पर ये देखिए वन जीरो तो वन जीरो के लिए क्या आएगा वन, और वन वन तो जीरो। अब यहाँ पे ना एक चीज है, यहाँ पे अगर आप जैसे नोटिस करेंगे ये one zero one line third line पे चली गई। अगर आप एग्जाम में वैसे के वैसे भी उतार देंगे ना, कोई गलत नहीं बोलेगा तो आपको चलता है। यानी अगर आप डिट्टो एक्चुअल में करना चाहते कि जस्ट टी को इधर डाल देते and you was like okay fine चलेगा, तो हाँ चलता है। यहाँ पे ये जो है ना ये एक्चुअली बाइनरी सीक्वेंस के वजह से हमने लिखा है कि जीरो वन टू थ्री जो हमारा बाइनरी होता है वो, अदरवाइज आपका जो टेबल है वो एब्सोल्युटली करेक्ट है अगर आप एज इट इज भी कॉपी करते हैं।
अब जो हमने Excitation Table निकाल लिया है तो ऑब्वियसली जो हमारी लास्ट चीज होती है कोई भी फ्लिप फ्लॉप के बारे में वो हम देख लेते हैं, दैट इज state diagram. तो चलिए state diagram बनाने हैं। तो हमारे पास जो आउटपुट state होते हैं कभी भी कितने होते हैं, ऑब्वियसली दो होते हैं, तो एक जीरो होता है एक वन होता है। तो ऑब्वियसली या तो जीरो होगा कोई state या तो वन होगा। तो अब मैं बोल रही हूँ कि भाई जीरो है और मुझे आउटपुट में कुछ चेंज करना है, कि मैं बोल रही हूँ जीरो का जीरो ही रखना है, तो मेरा प्रेजेंट state जीरो है और मैं बोल रही हूँ कि चलिए नेक्स्ट state भी जीरो चाहिए, तो टी का इनपुट क्या होगा, जीरो, तो T is equal to zero. तो जैसे मैंने हमेशा आपको बताया state diagram क्या है, एक थोड़ा सा क्रिएटिव तरीका है जो हम लोग टेबल ब्लॉक बना के लिखते हैं उसको हम थोड़ा क्रिएटिवली दिखा रहे हैं और कुछ नहीं है। तो अगर आप लोग को गोल बॉल बनाने आते हैं and you can just draw the arrows, तो आपका state diagram बन जाता है in consideration with flip flop, otherwise तो आपको थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है। तो चलिए नेक्स्ट state देख लेते हैं। जीरो है और वन चाहिए, तो यहाँ से मैं यहाँ पे कूदूंगी, आई विल जंप हियर। तो देखिए जीरो से वन पे गई, तो जीरो से वन पे अगर मुझे जाना है तो मेरा इनपुट क्या होना चाहिए, T is equal to one. Similarly अगर मैं वन पे हूँ और मुझे जीरो पे जाना है, यहाँ से यहाँ जाना है, तो वन। तो देखिए अगर मैं वन पे हूँ और मुझे वापस जीरो पे जाना है तो टी इज इक्वल टू क्या आएगा, वन। सिमिलरली लास्ट state जो हमारा है, मैं बोल रही हूँ कि चलिए वन है और वन ही रखना है, तो वन है वन ही रखना है, तब हमारा इनपुट क्या होना चाहिए, T is equal to zero. तो ये हमारा जो truth table, excitation table, state diagram, ये सब चीज़ें हैं एक्चुअली रिलेटेड होती है। तो हमारे सारे फ्लिप फ्लॉप लगभग कंप्लीट हो चुके हैं। हमने एस आर देखा, उसके नैंड, नॉर लैच देखे, फिर JK flip flop, D flip flop और ये फाइनली T flip flop देख रहे हैं। तो आई होप सारे फ्लिप फ्लॉप आपको अच्छे से समझ आ गए होंगे। जब भी आप अगर फ्लिप फ्लॉप पढ़ रहे हैं तो please do follow the sequence. अगर आप प्लेलिस्ट भी देखेंगे वहाँ पे मैंने सीक्वेंस में डाला है। इससे क्या होता है, आपका जो टॉपिक है वो वन बाय वन क्लियर होता है। अगर आप रैंडमली फ्लिप फ्लॉप पढ़ते हैं तो कुछ बीच में से निकाला तो आधा टॉपिक तो पता ही नहीं है, ऐसा हो जाता है। इसलिए तो फ्लिप फ्लॉप वाला टॉपिक हमारा पूरा होता है। अब Digital electronics में बहुत सारी चीज़ें होती है, तो अब नेक्स्ट टाइम में हम लोग वो कवर करेंगे। कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं हमारे पास, जैसे रेसिंग हो गया, देन प्रीसेट एंड क्लियर हो गया। तो फ्लिप फ्लॉप के रिलेटेड जो टॉपिक्स है अब नेक्स्ट वीडियोस में हम लोग वो देखेंगे। उसके लिए अगर आप वो वीडियोस देखना चाहते हैं तो don't forget to subscribe my channel. इसी के साथ अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, इन्फॉर्मेशन अच्छी लग रही है, समझ आई है, लगता है किसी और की भी हेल्प कर सकती है, तो प्लीज़ शेयर द वीडियो। और अगर आपको कुछ डाउट है you can let me know in the comment section. अगर आप Digital electronics से रिलेटेड बुक्स डाउनलोड करना चाहते हैं या इंजीनियरिंग का कोई सब्जेक्ट है जिससे आप बुक्स रिलेटेड डाउनलोड करना चाहते हैं, स्टैंडर्ड बुक्स, तो हमारे ब्लॉग पे काफ़ी सारे बुक्स या सब्जेक्ट्स की लिंक्स अवेलेबल है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, एक बार ज़रूर जाके चेक कीजिएगा। एंड अगर आपको लगता है और भी कोई बुक्स है जो आप चाहते हैं कि आपके पास हो पीडीएफ्स, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, आई लेट यू नो. अगर मेरे पास होगी तो I upload it. Till then bye bye, I will see you in the next video.